हेलो, वेलकम बैक, आज हम लोग देखेंगे कि आपका symmetric matrix ऐसे find out करते हैं 2D array के अंदर चेक करेंगे कि symmetric matrix है की नहीं, आपकी एक array लेंगे, उसके check कराएंगे कि वो symmetric है की नहीं बात करते हैं, देखें, symmetric matrix होती क्या है, symmetric matrix वो matrix होती जिसकी original matrix is equal to transpose form of it, क्या होना चाहिए आपका, original matrix जो होगी वो बरावर किसके होने चाहिए transpose form के, तो check करते हैं ध्यान से, अब देखें, सबसे पहला चीज क्या होगा, आपको entry करानी पड़ेगी आप एक int, a नाम का array declare कर दीजेगा, double dimension array, new int, m by n का m और n के उपर user entry, उसके बाद फिर यहां पर आप क्या करोगे, user entry, सब को पता है standard rule, जो भी है आपका, उससे क्या कर देंगे, entry करा देंगे, किसकी, a की, अब आगे conditions पर आते हैं, कैसे हम लोग conditions लगाएंगे, simple जाए, एक काम करेंगे हम लोग इस question में, कि a of r is to c, यह suppose हमारा original का element हो गया, इसका transpose form क्या होगा, a of r is to c का transpose क्या होगा, a of c is to r, अगर यह दोनों बराबर नहीं हैं, अगर यह दोनों बराबर नहीं हैं, इसका मतलब क्या हो गया, आपका symmetric matrix नहीं है, यह दोनों बराबर बनाए, उपर loop लगा दो आप, for r is equal to 0, r is less than what mr की value क्या हो जाएगी, plus plus bracket open किया, for c is equal to 0, c is less than what nc की value क्या करा देंगे, plus plus bracket open किया, अब यहाँ पे एक int z नाम का variable, यहाँ पे हमने एक z नाम का variable लिए, उसकी initial value हमने 0 दे दी, यहाँ पे z नाम का variable, जिसकी initial value 0 दी, अब यह पे यह वाली condition false नहीं हुई थी, कहीं पे यह वाली conditions और true तो नहीं हुई थी, अगर true हुई, that means symmetric नहीं है, अगर true हो गई, मतलब equal नहीं है, तो इसका मतलब symmetric नहीं है, ठीक है, तो z यहाँ पे क्या कर देंगे, हम लोग plus plus, दोनों brackets को आप close करो, अब at last हम लोग क्या करेंग not symmetric, और भाई अगर true, else symmetric, I think यह clear हो गया होगा अच्छे से, fine, okay, thank you